स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज हम बात करेंगे मौसम के बारे में। दोस्तों, जिले का मौसम रविवार को बदल गया। सीजन का पहला मावठा रहा। हालांकि तेज बारिश नहीं हुई, लेकिन मौसम में ठंडक हो गई। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक अब तापमान में कमी देखने को मिलेगी। मौसम में बदलाव का दौर रविवार शाम से शुरू हुआ। दोपहर में तेज धूप थी, हालांकि शाम को मौसम बदल गया। शहर में ठंडी हवा रही, लेकिन ग्रामीण क्षेत्रों में बारिश हुई। मचून में मक्की के आकार के ओले भी गिरे, हल्की बूंदाबांदी रही। इधर मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक सिस्टम के कारण मौसम में बदलाव हुआ था, लेकिन अब मौसम साफ होने के बाद तापमान में कमी होगी, ठंडक बढ़ेगी। पिपलौदा में हल्की बूंदाबांदी हुई। रविवार शाम पिपलौदा और आसपास के इलाकों में हल्की बूंदाबांदी हुई। मौसम में ठंडक हो गई। ठंडी हवा के साथ बिजली भी गरजी। मचून में ओले गिरे। आंबा क्षेत्र में करीब 10 मिनट बारिश हुई। वहीं मचून में 10 मिनट मक्के के आकार के ओले भी गिरे। शादी समारोह होने से बारिश मुसीबत भरी भी रही। हालांकि किसानों के मुताबिक मावठे से फसलों को फायदा होगा। धूप निकलने से तीन डिग्री बढ़ गया दिन का तापमान। अब तक दोपहर में ठंडक हो रही थी, लेकिन रविवार को धूप होने से दिन का तापमान भी बढ़ गया। अब बात करते हैं आज की यानी कि मंगलवार की। तो रतलाम जिले में हुए मावठे की बूंदाबांदी से एक बार फिर मौसम सर्द हो गया है। शीतलहर की वापसी के साथ ही घना कोहरा भी छाया हुआ है। दिन के तापमान में तेजी से गिरावट दर्ज की गई है। गौरतलब है कि बीते एक हफ्ते से तापमान में उतार चढ़ाव जारी है। रविवार को जहां दिन का तापमान 29 डिग्री था, लेकिन शाम को हुई मावठे की बारिश से एक बार फिर दिन का तापमान गिरकर 23 डिग्री से नीचे रहने की संभावना है। वहीं आज भी धूप नहीं निकलने की वजह से ठिठुरन भरी सर्दी का असर देखने को मिल रहा है। घने कोहरे की वजह से सड़कों पर विजिबिलिटी कम हो गई है। रतलाम शहर और ग्रामीण क्षेत्र में सुबह आठ बजे तक घने कोहरे का असर बना हुआ है। कोहरे की वजह से सड़कों पर लोग वाहनों की लाइट चलाकर निकल रहे हैं। जिले में मावठे की बारिश से फिर सर्द हवाओं और घने कोहरे की वजह से ठिठुरन बढ़ गई है। रतलाम जिले में न्यूनतम तापमान अब 9 डिग्री के करीब है, जिसकी वजह से दो तीन दिनों तक ठंड और कोहरे का असर देखने को मिल सकता है। वहीं धूप नहीं निकलने से दिन में भी ठंड का असर बना रह सकता है। तो दोस्तों, ये थी मौसम की जानकारी। उम्मीद है आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल live farming life को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।